दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि जो प्रधानमंत्री की तरफ से जो पाँच लाख वाला आयुष्मान कार्ड बनाया जाता है उसे आप लोगों को कैसे डाउनलोड करना है, बाकी कैसे बनाते हैं, कैसे नाम वगैरह ऐड करते हैं, इस टॉपिक पे हम ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं। तो इस वीडियो में हम केवल और केवल यही बताएंगे कि Ayushman Bharat card आप लोग ऑनलाइन कैसे डाउनलोड करेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम amit yadav, स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल technical moh में। दोस्तों चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बताते हैं कैसे आप लोग को Ayushman Bharat card आप लोग को डाउनलोड करना है। देखिए डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे देंगे, इस वेबसाइट पे आइएगा, नहीं तो यहाँ पे गवर्नमेंट स्कीम, यहाँ W W W dot A T O dot in पे आते हैं तो यहाँ पे गवर्नमेंट स्कीम में आयुष्मान कार्ड मिलता है, इस पे आप आ जाएंगे। जब इस पे आएंगे तो नीचे आप स्क्रॉल करके आएंगे तो यहाँ पे अप्लाई का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे beneficiary आपको सेलेक्ट करना है, यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर फिलअप करना है और वेरीफाई पे आपको सिंपल सा क्लिक कर देना है। जैसे वेरीफाई पे क्लिक करेंगे अपने आपके मोबाइल पे एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे फिलअप करना है। अगर आप मोबाइल ऐप या मोबाइल से अपना चेक कर रहे हैं तो अपने मोबाइल में लोकेशन आप लोग ऑन इनेबल जरूर कर लीजिएगा, ऑन जरूर कर लीजिएगा, तभी आप यहाँ पे लॉगिन हो पाएंगे। जैसे कि मेरे पे ओटीपी आ गया है, यहाँ पे हम ओटीपी फिलअप कर लेते हैं। देखिए हम यहाँ पे ओटीपी फिलअप कर लिए। ये जो कैप्चा है यहाँ पे आपको फिलअप करना है, जो भी आप में शो होगा वो यहाँ पे आप फिलअप कर लीजिएगा। जैसे कि हमने फिलअप कर लिया, अब आपको क्या करना है, लॉगिन पे सिंपल सा क्लिक कर देना है। जैसे लॉगिन पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए प्लीज इनकरेक्ट है, यहाँ पे न, आ, गलत हो गया कैप्चा, दोबारा से हम यहाँ पे फिलअप करते हैं। देखिए हम दोबारा से फिलअप करते हैं और लॉगिन पे हम सिंपल सा क्लिक करेंगे। जैसे लॉगिन पे क्लिक करेंगे, देखिए हम यहाँ पे लॉगिन हो गए हैं। सबसे पहले आपको स्टेट सेलेक्ट करना है, जो भी स्टेट है वो सेलेक्ट करिएगा। है स्कीम में आइएगा, पीएमजेवाई आप सेलेक्ट करिएगा। यहाँ पे आपको डिस्ट्रिक्ट अपना सेलेक्ट करना है, क्या आपका डिस्ट्रिक्ट है, जैसे कि हमारा गोरखपुर है तो हम गोरखपुर सेलेक्ट करते हैं। यहाँ पे देखिए आप किसके द्वारा सर्च करना चाहते हैं, तो यहाँ family ID, Aadhaar number, name, location, PMJ ID, तो जो भी इसमें से आप सेलेक्ट करना चाहते हैं, जिसके माध्यम से सर्च करना चाहते हैं उसके माध्यम से आप सर्च करिएगा। हमारे लिए आधार नंबर है तो हम सिंपल सा आधार नंबर से सर्च करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर फिलअप करना है, जो भी हो आधार नंबर आप फिलअप कर लीजिए। उसके बाद यहाँ सर्च का ऑप्शन है, सिंपल सा इस पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप सर्च पे क्लिक करेंगे, जिनका जिनका यहाँ पे न आयुष्मान कार्ड बन गया होगा यहाँ पे अप्रूव दिखाएगा। जैसे कि मेरा है यहाँ पे, तो यहाँ पे अप्रूव है। डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे देखिए डाउनलोड का ऑप्शन दिया गया है, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे आपको अपना आधार ऑथेंटिकेट करना होगा। यहाँ पे वेरीफाई पे आपको सिंपल सा क्लिक करना है। यहाँ पे टर्म ऑफ कंडीशन है, इसको एक्सेप्ट करिएगा, अलाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे ऑथेंटिकेट मोड ओटीपी हम सेलेक्ट करेंगे। अगर आपके पास फिंगरप्रिंट मशीन है तो सिंपल सा फिंगरप्रिंट मशीन भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम आधार ओटीपी सेलेक्ट करेंगे।
उसके बाद हमारे beneficiary आधार के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी जाएगा और यहाँ पे मोबाइल जो भी इसमें मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर ओटीपी जाएगा। दो ओटीपी आएगा, दोनों ओटीपी आपको फिलअप करना है। जैसे मेरे पे आधार वाला जो ओटीपी आया है nine six one six zero nine ये आया है। उसके बाद यहाँ पे beneficiary ओटीपी जो आया है वो हम देख लेते हैं कितना आया है। यहाँ पे हम ओटीपी फिलअप कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे आया three double seven four zero one, ये ओटीपी आया। हमने यहाँ पे जैसे फिलअप किया, यहाँ पे हमने इस पे क्लिक किया है। यहाँ पे देखिए दोनों ऑथेंटिकेट का ऑप्शन आ गया। ऑथेंटिकेट पे आपको सिंपल सा क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पे आपका आयुष्मान कार्ड यहाँ पे आ चुका है। यहाँ पे अप्रूव भी दिखा रहा है। मान लीजिए हम अपना आयुष्मान कार्ड यहाँ पे डाउनलोड करना चाहते हैं, इस पे हम सिंपल सा इस वाले चेक बॉक्स पे क्लिक करेंगे। जैसे हम इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे नीचे हम स्क्रॉल करके आएंगे, देखिए यहाँ पे कार्ड व्यू हो रहा है। यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। सिंपल सा आपको डाउनलोड वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। देखिए तो यहाँ पे सक्सेसफुली डाउनलोड हो गया। इस पे हम क्लिक करके यहाँ ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए हमारा आयुष्मान कार्ड डाउनलोड हो गया है। तो इस तरीके से आप लोग को आयुष्मान कार्ड अपना डाउनलोड करना है। अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों में ज़्यादा शेयर करिए और कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो कैसी रही है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब के लिए बाय बाय।